प्रतिक्षा जान गई है कि रवी काविया से शादी करने जा रहा है और ये बात जानने के बाद उसका दिल तोट जाता है प्रतिक्षा मंदिर से रोते हुए निकल जाती है जबरदस्ती की शादी जबरदस्ती का ग्रह प्रवेश और फिर उसके घर से निकाल देने वाले पलों को याद करके वो रोने लगती है और देवी मां से इन सब बातों का सामना करने की शक्ती देने के लिए प्रातना करती है वही रवी और प्रतिक्षा को पती पतनी समझ कर पंडी जी ने जो तिलक लगाया था काविया उसे रवी के माथे से जबरदस्ती निकालने की कोशिश करती है जिससे रवी को दर्द होता है और वो काविया पर चिलाता है वो कहता है कि वो तिलक सिर्फ भगवान का आशिरवाद है और हर चीज को प्रतिक्षा के साथ जोड़ने की जरुरत नहीं है प्रतिक्षा मंदर वापस आती है और भगवान के सामने तांडव करती है जिससे देखके रवी और बाकी सब शौक्त हो जाते है और जिस शादी के कार्ड को भगवान के चर्णों में अरपन करके आशिर्वत लेने के लिए रवी और काव्या मंदिर आये थे वो कार्ड ही बरबाद हो जाता है फिल शो में आगे क्या होगा जानने के लिए देखते रहिए प्यार के साथ वचन दरम पत्नी और शो से रिलेटड और भी अपडेट्स के लिए Glitz Vision USA को सब्सक्राइब करना ना भूले